बच्चों, कक्षा नौ, विषय गणित और प्रश्नावली है एक पॉइंट तीन। पहली प्रश्नावली संख्या पद्धति जो चल रही है एक पॉइंट एक और एक पॉइंट दो के क्वेश्चन अपने पहले वाली वीडियो में हल कर चुके हैं। एक पॉइंट तीन के क्वेश्चन हल करने हैं। तो ये पहली प्रश्नावली में एक पॉइंट तीन में अपने देखते हैं क्या दे रखा है पहला क्वेश्चन कि दशमलव के रूप में इनको लिखना है और फिर प्रसार का अपने को प्रकार बताना है। तो सबसे पहले क्या लिखना है, दशमलव के रूप में लिखना है। तो कैसे लिखते हैं देखो, पहला क्वेश्चन दे रखा है छत्तीस बटा में सौ, बटा में कितनी ज़ीरो है, दो ज़ीरो। इन दो ज़ीरो को काट देंगे तो ऊपर कितने के बाद पॉइंट लगेगा, दो के बाद, तो कितना आ जाएगा पॉइंट छत्तीस। और कुछ आएगा क्या, कुछ नहीं आएगा, पॉइंट छत्तीस का पॉइंट छत्तीस ही रहेगा। तो इस प्रकार का जो पूरा पूरा भाग चला जाए, पॉइंटों के बाद भी चला जाए, तो उस प्रसार को क्या कहते हैं, शांत। उसको क्या कहते हैं, शांत। अब देखो दूसरा है जैसे एक बटा में ग्यारह, अपने को भाग देना है, सीधा भाग नहीं जा रहा, पॉइंट लगाया, पॉइंट के बाद भी देखो एक ज़ीरो आ जाएगी, तो दस में भी फिर ग्यारह का भाग नहीं जाएगा, एक ज़ीरो और लगाई सौ, ग्यारह नीमे निन्यानवे, फिर क्या बचेगा एक और फिर दो ज़ीरो सौ, तो फिर यही ज़ीरो लगानी पड़ेगी, फिर ग्यारह नीमे निन्यानवे, इस प्रकार चलता रहेगा। तो अपने इसको क्या लिख सकते हैं, फिर ज़ीरो नौ चलेगा, तो पॉइंट ज़ीरो नौ के ऊपर इस प्रकार बार लगा देते हैं। ये बार क्या दर्शाता है कि ये वाली संख्याएँ बार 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 रिपीट होती जाएगी, कभी भी ये भाग है ना जो वो पूरा नहीं होगा। तो इस प्रकार के प्रसार को क्या कहते हैं, अनवसानी आवर्ती। अनवसानी आवर्ती, क्या आवर्ती हो रही है बार बार, तो ये क्या है, अनवसानी आवर्ती। अब देखो अगला है चार सही एक बटा में आठ, पहले इसको हल करें। चार सही एक बटा में आठ, आठ चौके बत्तीस और एक तैतीस बटा में आठ, भाग देंगे, आठ चौके बत्तीस, फिर पॉइंट आएगा दस, दस में आठ एकम आठ, दो बीस, आठ दूनी सोलह, फिर चार हो जाए चालीस, आठ पाँच है चालीस, फिर आठ पाँच चालीस आ गया। इसके बाद पूरा पूरा भाग चला गया, कुछ नहीं बचा, तो ये क्या हो गया फिर शांत हो गया। इसके बाद जैसे देखो तीन बटा में तेरह का दोगे तो तीन बटा तेरह का आप भाग दोगे तो आपके पास जो आएगा वो संख्या आएगी पॉइंट दो तीन ज़ीरो सात छह चार, और बार बार यही संख्या रिपीट होगी, बार बार यही संख्या रिपीट होगी, तो फिर इसको भी क्या कहेंगे, अनवसानी आवर्ती। इसी तरह देखो अगला है जैसे ये हो गया तीन बटा तेरह हो गया, दो बटा ग्यारह, दो बटा ग्यारह है, इसमें भाग दें तो फिर वही देख लो, भाग दे के पॉइंट ज़ीरो बीस पे चला जाएगा तो ग्यारह एकम ग्यारह, आठ कितना हो गया, ग्यारह एकम ग्यारह बीस है तो नौ नब्बे तो ग्यारह आठ अठासी, फिर दो बीस, ग्यारह एकम ग्यारह, फिर वो नब्बे, फिर ये ऐसे चलता रहेगा। तो इसको क्या लिखेंगे? पॉइंट एक आठ बार। तो ये भी क्या होगा फिर? अनबसानी आवर्ती की बार बार क्या हो रहा है? रिपीट हो रहा है। लास्ट है तीन सौ उनतीस बटा में चार सौ। तीन सौ उनतीस बटा में चार सौ, दो ज़ीरो काटी तो दो के बाद पॉइंट लग गया अपने पास, क्या आ गया? तीन पॉइंट दो नौ चार। फिर चार का भाग देंगे, पॉइंट पहले आ जाएगा। चार आठ है बत्तीस, चार दूनी आठ, एक दस, चार दूनी आठ, दो बीस, चार पाँच है बीस। पूरा पूरा भाग चला गया तो फिर ये भी प्रसार कैसा हो गया? शांत। कि पूरा पूरा चला जाएगा तो शांत, और यदि बार बार रिपीट हो रहा है तो उसको अपने लिख सकते हैं अनवसानी आवर्ती। ये था आपका पहला क्वेश्चन। अब देखो दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या दे रखा है कि आपको एक बटा सात का मान दे रखा है और पूछ रखा है कि कोई भी लंबा भाग नहीं करना, उसके बिना लंबा भाग की आपको इन सभी के भाग बता सकते हो, बता सकते हो तो कैसे। अब देखो अपने पास क्या है, एक बटा सात है पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात का बार, ठीक है। अब दो बटा सात निकालना है तो इसको क्या कर दें, एक बटा सात को क्या कर सकते हैं, दो से गुना, तो दो बटा सात आ जाएगा। तो फिर दो गुना पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात का बार, इसको दो से गुना करोगे तो आपके पास आ जाएगा दो आठ पाँच सात एक चार, ठीक है। फिर तीन गुना एक बटा सात करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन बटा में सात, कि तीन गुना पॉइंट ज़ीरो एक चार दो आठ पाँच सात का बार, इसको तीन से गुना करोगे तो आपके पास आ जाएगा चार दो आठ पाँच सात एक का बार। फिर चार गुना एक बटा में सात, चार बटा में सात हो जाएगा कि चार गुना पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात का बार, चार से गुना किया तो अपने पास आ जाएगा पाँच सात एक चार दो आठ। फिर पांच बटा सात भी निकालना है तो पांच बटा में सात आ जाएगा पांच से गुना करने पर, पांच गुना ज़ीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात का बार, और पांच से गुना किया तो अपने पास आ जाएगा सात एक चार दो आठ पाँच, फिर छह बटा में सात, तो छह से गुना किया तो क्या आ गया अपने पास छह बटा में सात। तो इस संख्या को अब क्या कर दो, छह से गुना कर दो, और छह से गुना करते ही अपने पास आ जाएगा आठ पांच सात एक चार दो का बार। इस प्रकार ये हो जाएगा छह बटा में सात, छह से गुना करने पर, मतलब एक बटा सात है, दो से गुना करने पर दो बटा सात, तीन से किया तीन बटा सात, चार से किया चार बटा सात, पांच से किया पांच बटा सात, छह से किया तो छह बटा में सात। अब देखो इसके बाद अपने क्वेश्चन नंबर इसका आगे वाला है, ये है दो तक। तो तीसरा क्वेश्चन यह है अपना तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन क्या दे रखा है? P बटा क्यू के रूप में इनको व्यक्त करना है। पहले क्वेश्चन के जस्ट अपोजिट है। अब अपने को क्या करना है? इनको P बटा क्यू के रूप में व्यक्त करना है। तो कैसे करते हैं? अपने को जो संख्या दे रखी है उसको क्या मान लो? X मान लो। उसको क्या मान लो? X मान लो। अब वार का मतलब क्या होता है कि यही संख्या बार बार रिपीट हो रही है, तो छह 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 डैश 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 ऐसी आएगा कि ये चलती रहेगी डैश डैश। अब इसको क्या करो, दस से गुना करते हैं। क्या करते हैं? दस से गुना। दस से गुना करने पर ये तो क्या बन जाएगा? दस एक्स। और इस पॉइंट वाली संख्या को जब दस से गुना करते हैं तो एक संख्या पॉइंट इधर हो जाएगा कि जब दस से गुना किया। अब इसको क्या लिख सकते हैं? दस एक्स तो है ही, छह प्लस पॉइंट छह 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 डैश डैश डैश, मतलब पॉइंट के बाद लिख दिया। इन दोनों का ऐड करेंगे तो ये चीज बनेगी, तो चाहे इसको ऐसे लिख दो। अब देखो ये वाली चीज क्या है, जो एक्स मानी थी वही सेम है, चल रहा है, निरंतर चल रहा है, कुछ भी कम नहीं हुआ। तो दस एक्स इक्वल टू छह प्लस एक्स मान लिया, एक्स रख दिया, प्लस के एक्स है इस साइड आएंगे तो किस में आएंगे? माइनस में। दस में से एक गया नौ और एक्स की वैल्यू क्या आ गई? छह बटा में नौ, और तीन से काटे तो दो बटा में तीन। जो अपने को भिन्न निकालनी थी वो क्या आ गई? दो बटा में तीन। अब देखो ये वाला क्वेश्चन, x equal to क्या मानना है? फोर सेवन बार, पॉइंट फोर सेवन बार है, तो x equal to four, four repeat नहीं हो रहा, अकेला सात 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 रिपीट हो रहा है, डैश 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 डैश, ठीक है। अब इसको क्या करते हैं, वही बात दस से गुना, दस से गुना किया दस एक्स तो क्या आ जाएगा, दस से गुना किया तो चार पॉइंट सात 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 चलता रहेगा। अब देखो ये अपने को एक्स बनाना है, तो एक्स बनाने के लिए अपने पास ये होना चाहिए, और ये वाली चीज बनाने के लिए मतलब चार लेके आने के लिए एक बार दस से गुना और करना पड़ेगा इसको। दस से गुना किया तो इस साइड क्या हो गया सौ एक्स, इस साइड क्या हो गया सैंतालीस पॉइंट सात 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 डैश डैश डैश। अब देखो अपने को क्या चाहिए, चार अलग चाहिए, चार चाहिए ना, तो इसको चार कम, कितने अलग करेंगे सैंतालीस में से भी चार उधर रह जाए तो तरतालीस, तो सौ एक्स इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, तरतालीस प्लस चार पॉइंट सात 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 डैश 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 लिख सकते हैं, चार पॉइंट सात सात सात। तो ये वाली चीज बन गई। तो इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, दस एक्स, तो सौ एक्स इक्वल टू तिरतालीस प्लस दस एक्स, दस एक्स इधर आएंगे, सौ में से जाएंगे तो नब्बे एक्स, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो तरतालीस बटा में नब्बे, तरतालीस बटा में नब्बे। अब देखो सेम क्वेश्चन अगला हो जाएगा। अपने पास क्या है, x equal to point zero zero one bar, कि x equal to क्या है, zero zero one zero zero one zero zero one point है साथ में, ठीक है। अब ये कितनी संख्याओं के बाद मतलब इधर संख्या आएगी, पहले तो अपने दस से गुणा करते थे क्योंकि एक के बाद संख्या आ जाती थी, लेकिन इसमें दो तो जीरो है, संख्या तीस नंबर पर आएगी। अब अपने को किस से गुणा करना पड़ेगा, हजार से। किस से गुणा करना पड़ेगा, हजार से।
हज़ार से गुणा किया हज़ार एक्स तो हज़ार से गुणा करेंगे तो पॉइंट इस एक के बाद स्टार्ट हो जाएगा। एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एक ज़ीरो ज़ीरो एक। हज़ार एक्स इक्वल टू एक प्लस पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एक चल रही है। हज़ार एक्स एक प्लस, इसको क्या लिख सकते हैं फिर? एक्स एक हज़ार में से एक एक्स इधर आके कम होगा तो नौ सौ निन्यानवे एक्स इक्वल टू एक, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? एक बटा में नौ सौ निन्यानवे, क्या आ जाएगी? एक बटा में नौ सौ निन्यानवे। तो ये आपकी एक पॉइंट तीन प्रश्नावली का जो एक भाग है, ये पूरा हुआ। चौथे से लेकर जो आगे के क्वेश्चन है, वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।